नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Telvas 40 mg tablet के ऊपर, जो कि Aristo कंपनी का आता है। इसमें जो दवाई होती है वो होता है Telmisartan 40 mg tablet, जो कि ब्लड प्रेशर की दवाई है। देखिए, जब उच्च रक्तचाप की स्थिति होती है और ब्लड प्रेशर की जो समस्या होती है, उस कंडीशन में डॉक्टर की पसंद के बाद इस टेबलेट का उपयोग करने को होता है। अब देखिए, ये ब्लड प्रेशर की दवाई है तो फ्लो ऑफ ब्लड यदि ज़्यादा हो जाता है हार्ट में तो उस कंडीशन में इस टेबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। और इस टेबलेट को देखिए दिन भर में एक बार लेने का होता है, यानी भोजन के साथ या भोजन के थोड़ा पहले आप इसे ले सकते हैं। और इस टेबलेट को यानी साइड इफ़ेक्ट के हिसाब से इसका देखें तो हल्का फुल्का चक्कर आ सकता है, सर दर्द हो सकता है और नाक में सूजन वगैरह शुरुआती दौर में आ सकती है। तो वैसे तो कोई बहुत बड़े साइड इफ़ेक्ट होते नहीं हैं, लेकिन यदि कुछ भी नोज़िया, वोमिटिंग या कुछ भी ऐसी स्थिति हो जो अप्रिय लगे आपको, तो डॉक्टर से आपको कंसल्ट करना चाहिए कि ऐसा क्यों हो रहा है। लेकिन ये इनिशियल यानी शुरुआती चीज़ें होती हैं, बाद में सब एडजस्ट हो जाता है। तो ब्लड प्रेशर की ये दवाई होती है और उम्र और वज़न के हिसाब से, यानी 15 साल से नीचे की उम्र है तो उसमें ये टेबलेट डॉक्टर नहीं लिखते हैं, लेकिन उम्र और वज़न का कैलकुलेशन करके इस टेबलेट को दिया जाता है। देखिए, इस टेबलेट को लंबे समय तक ले सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, 10 साल, 15 साल, 20 साल। लेकिन लंबे समय तक जब ये दवाइयाँ ली जाती है तो पोटेशियम का जो लेवल है वो शरीर में बढ़ जाता है और उससे एक नई तरह की जो स्थिति है वो निर्मित हो जाती है। हार्ट और लीवर की एक अलग तरह की समस्या जो है वो होने लगती है। तो नियमित समय पर यानी समय समय पर आपको इस टेबलेट को लेते हुए भी डॉक्टर से अपडेट करते रहना चाहिए कि अब हमारी स्थिति ऐसी है या फिर किस तरह का आपका जो भी स्वास्थ्य परीक्षण है टाइम टू टाइम करते रहना चाहिए। आ, इसके बाद ये है कि इस टेबलेट की जो एमआरपी है वो 99 है, यानी 15 गोली का जो एमआरपी है निन्यानवे रुपये ने लगभग पौने सात रुपये की एक गोली आती है, जो कि हर मेडिकल स्टोर पर आसानी से उपलब्ध होती है। तो Aristo कंपनी का Telvas 40, जिसमें जो ड्रग है वो Telmisartan होता है, ब्लड प्रेशर की दवाई है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए ये होता है। जो हमारा ब्लड प्रेशर जो निश्चित मापदंड है उससे ज़्यादा हो जाए तब इस टेबलेट का इस्तेमाल किया जाता है डॉक्टर की पसंद के बाद। आप देखिए, प्रेग्नेंट वुमेन हो या जैसे किडनी लीवर की यदि कोई समस्या हो तो उस कंडीशन में इस टेबलेट का उपयोग जो है वो सही नहीं रहता है, क्योंकि नुकसान होने की आशंका जो है वो बढ़ जाती है। तो कभी भी किसी दवाई का उपयोग डॉक्टर की पसंद से ही आपको करना चाहिए, चाहे वो ब्लड प्रेशर की दवाई हो या किसी तरह की अन्य कोई अंग्रेजी दवाई हो। तो Telmisartan 40 M G tablet, Telvas 40 M G tablet के ऊपर ये एक छोटा सा वीडियो था। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नए वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।